तुम्हारी सारी सिक्षा, लीक्षा, तुम्हारा समाज, तुम्हारी सनस्कार, तुम्हें दौनत सिखाते हैं दूसरे के पीछे, महस कांच्छा सिखाते हैं, धन के लिए, पत के लिए, प्रतिश्णा के लिए, यस के लिए, दुरभाग्य है हमारे, कि अब तक हमें ऐसा समाज भी पैदा ना चाब सकते हैं, जो तुम्हें कुछ सिखाता हो, राज की वे बातें, कैसी तुम अपने को परचान लो, और उस से बड़ी कोई प्रतिस्था नहीं, और उस से बड़ी कोई अभिप्षा नहीं, एक बहुत अनुठी दुनिया है, यहां पासा से बरें हुए लोग भिक्मंगे बने हुए गुंद रहे, जेने संब्राथ होना था, वहां पुने देखा रहे के पास रिलीव है गुंद रहे, थोड़ा से प्रयास, लेकिन तुम्हारे समाज तुम्हारे संसकार्त निदवाति, वो तुम से कहते हैं स्वयम वो जान, यया जनमोवन या कभी होता है, यह किसी आवतारिपुरस के जीवन होता, या किसी तितधंकर के जीवन होता, ये कोई मसीहा, कोई प्रेगंबर, कोई इस्वर्टा पुत्र, तुम तो एक अधना आदमी हो, तुम इस जंजट में मत पढ़ जाना, तुम इस मुश्किल को हाँ में मत ले, ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, मैं तुम से कहता हूँ, कि ये तुम्हारा जन्र सिद्ध अधिकार, और इसके लिए तीर्थुंकर होना जरूरी नहीं है, ये गटना गट जाए तुम सिद्ध कर हो जाओ, इसके लिए कोई मसीरा होना जरूरी नहीं, ये गटना गट जाए तुम मसीरा हो जाओ, मसीरा होना पहली जरूरी नहीं है, अंतिन परिनाम, बस तुम से एन गंटा मां ताम और 24 गंट में तुम एन गंटा न देशपो इतने दीन तो रही इतना दीन तो वह भी रही है और मैं नहीं कहता है कि मंदल में जाओ और मैं नहीं कहता है कि मजद की फिकर जाओ क्योंकि मेरी दरश्टी यह है कि मंदर और मजद और दिर्चे और गुर्द्वारे घातक सिर्थ हुए इनने एक ख्याल पैदा किया कि बद्वान तुम्हारे घर्व में है मैं तुम से कहता हूं तुम जाओ वहां हलवान इसलिए तुम जाओ बैदे वहीं तीर थो गए बस चला मौन पैचाओ साम पैचाओ थोड़ी देर अबेर लगे तो भवरानमा और लोग इतने अधैरी से भरे एक साधारन सी सिक्षा जो ने जादस जादा किसी आफिस्ने क्लर्प बना के छोड़े उसके जिन्दगी के एक तहाई हिस्सा करने को राजी और पच्चीस वर्ष इंवर्सिटी इस्कूल कालेजों के चक्कर काटने के बाज पर दफ्करों के चक्कर काटने मिश्यों और तुभी नहीं सोचते कि मैं तुम से के वाल एक ही घंटा मांग रहा हूं और उस घंट भर की अनभूर तुम्हें बहां पहुंचा देगी उस अमरत अनभूर उस सास्वत में जिसके पाने के लिए ये जलब एक पाक साल है झाल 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 झाल